अच्छा, मतलब आप ये मान रहे हैं कि दिल्ली तक अपनी पहुंच बनाने के लिए आपने बीजेपी का साथ ले लिया, NDA का दामन थाम लिया।
नहीं, देखिए, जो विकास के, देश के विकास के लिए माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो योजनाएं गरीबों के लिए चलाई हैं, सच तो ये है कि जब गांव में हम लोग जाते हैं तो जो लंबे समय तक कांग्रेस की, बसपा की, सपा की सरकारें रही हैं, गांव में पाँच किलो राशन उसके यहाँ जा रहा है जो आज़ादी के बाद कुछ पाया नहीं। वो कहता है कि नेताजी आपकी सब लड़ाई सही है, लेकिन कोई पार्टी कुछ दिया नहीं, कम से कम मोदी जी तो पाँच किलो गेहूँ दे रहे हैं, छः हज़ार रुपयो दे रहे हैं, हम लोग जोताइयों कर ले रहे हैं और खादों का काम चल जा रहा है, आयुष्मान कार्ड भी दे दिए हैं बना के, पाँच लाख रुपए का इलाज भी करा ले रहे हैं। और बताइए कि अभी लोग हम लोगों को कुछ दिए नहीं तो आप क्यों जबरी करते हो इन लोगों के साथ रहने के लिए? अब गांव से आवाजें उठने लगी।
मतलब हाँ, मतलब राजभर जी ये हुआ कि जनता का मूड देखते हुए आपने अपना मूड बदल लिया।
अब ये लोग
आप कल तक प्रधानमंत्री को, योगी जी को, बीजेपी को पानी पी पी कर कोसते थे, जनता का मूड आपने जमीन पर देखा तो आपने अपना यू टर्न मार लिया।
नहीं है, बस जनता मालिक है देश की ना, वही लोग जज हैं ना, फैसला वही लोग देते हैं।
हाँ,
तो जब जज के जज मालिकों ने कहा कि नहीं चलो इधर, <laughs> तो हम लोग चल दिए इधर।
और बीजेपी वालों ने आपको माफ कर दिया। पहले तो आपने इतना उनको गालियां दी हैं, इतना उनको कोसा है, इतना आलोचना की है।
राजनीति में जीत ही सबसे बड़ा लक्ष्य होता है और आज जो देश के हालत है उस हालत में Om Prakash Rajbhar, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी, देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के साथ जनता की भावना को देखते हुए जनता के गरीबों के विकास की योजनाएं जो उनके यहाँ तक पहुँच रहे हैं उसको और बेहतर योजनाओं को वहाँ तक पहुँचाने के लिए NDA में शामिल होने के लिए जज मालिकों ने प्रेरित किया है।
कितनी सीटें लड़ेंगे यूपी में राजभर जी?
एक हफ्ते बाद तय होगा, अभी जाएंगे दिल्ली तो वो ठीक हो जाएगा।
तो NDA में आपकी एंट्री करवाई किसने? किससे बातचीत शुरू हुई थी आपकी यूपी में, बीजेपी में?
<laughs> बहुत लोगों से, चाहे वो माननीय मुख्यमंत्री जी हों, चाहे ब्रजेश पाठक जी हों, चाहे दयाशंकर सिंह जी हों, चाहे भूपेंद्र चौधरी जी हों, चाहे स्वतंत्र देव पटेल जी हों, चाहे केशव देव मौर्य जी हों, सब लोग लगे थे।
अखिलेश जी कह रहे हैं धोखा दे दिया आपने उनको।